नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। नरेंद्र मोदी जी को लेकर के हमेशा विरोधी और विपक्षियों ने एक ही एजेंडा चलाया कि भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, लेकिन उनका एजेंडा पूरी तरीके से फेल हो गया और अब कमर की हालात खराब हो गई है विरोधियों की, विपक्षियों की। एक बड़ा ऐलान हो चुका है। लोग कहते थे कि तीसरी बार मोदी सरकार नहीं आएंगे, अब तो चौथी बार मोदी सरकार आएंगे, ये ऐलान हो गया है। और ये ऐलान किसने किया है आप खुद देख लीजिए। इस ऐलान के बाद से विरोधी विपक्षियों में सन्नाटा पसर गया है। पूरी इंडिया अलायंस, पूरी विपक्षी विरोधी जो है वो सीना पीटने लगे हैं। वो ऐलान बताने से पहले, दिखाने से पहले आपको उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट बता देता हूं मोदी सरकार को लेकर के। लेकिन इससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, खबर आ रही है कि नरेंद्र मोदी जी फिर से विश्व के सबसे लोकप्रियता, लोकप्रिय नेताओं की सूची में सबसे ऊपर है। ग्लोबल लीडर की यह रैंकिंग मॉर्निंग कंसल्ट की तरफ से जारी की गई है। अब इस रिपोर्ट को देखने के बाद से विरोधी और विपक्षी दोनों में मातम पसरा हुआ है। यह झटका तो मिला, उसके बाद एक और बड़ा झटका, तीन तीन बड़े झटके। पहला झटका तो मैंने आपको बता दिया, अब दूसरा जरा झटका देखिए, वो भी दिखाता हूं, जरा देखिए। दूसरा बड़ा झटका वक्फ बोर्ड को लेकर के सामने आ रहा है। वक्फ बोर्ड केंद्र सरकार की तरफ से वक्फ एक्ट में करने जा रहे हैं बदलाव। कैबिनेट ने करीब 40 संशोधनों को दी मंजूरी। सूत्रों की माने तो सरकार संशोधन बिल 5 अगस्त को संसद में पेश कर सकती है। यानी 5 अगस्त को ये बड़ा ऐलान संशोधन में, यानी आज के दिन हुआ। और देखिए, वक्फ बोर्ड में जो भी मुस्लिम समुदाय के लोगों ने गलत तरीके से हिंदुओं के जमीन को हड़पा है, उनके आ, साथ बर्बरता करी है मजार के माध्यम से या फिर गलत तरीके से जमीन को हथियाया, उसको लेकर के वक्फ बोर्ड ये कानून को ही पूरी तरीके से रद्द कर दी जाएगी जो कि congress पार्टी ने लाया। अब तीसरा जो सबसे बड़ा झटका congress पार्टी को मिलने वाला है, जरा ये देखिए। अमित शाह जी ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है दोस्तों।
और अमित शाह जी ने साफ तौर पे ऐलान किया है कि 2029 में फिर nda की सरकार आएगी और नरेंद्र मोदी जी आएंगे। और यह भी ऐलान कर दिया है अमित शाह जी ने कि विपक्षी गठबंधन इंडी अलायंस खुद को विपक्ष में बैठने की तैयारी रखें, अपने आप को विपक्ष में ही बैठे और ये लोग जो है वो विपक्ष में ही बैठने लायक है। अमित शाह जी के इस ऐलान से पूरी तरीके से congress पार्टी, पूरी इंडी अलायंस सिर पकड़ के बैठी हुई है। इनके पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। जो ये कहते थे कि तीसरी बार मोदी सरकार नहीं आएंगे, अमित शाह जी ने पूरी तरीके से ऐलान कर दिया कि चौथी बार भी मोदी सरकार, 2029 में भी मोदी सरकार। ये तमाम आम आदमी पार्टी के नेता और तमाम विरोधी बार-बार ये बात कह रहे थे कि नरेंद्र मोदी जी का एज हो गया है, उम्र हो गया है, अब ये ज्यादा दिन तक नहीं टिकेंगे, इनको सत्ता नहीं मिलेगी, इनको प्रधानमंत्री के पद पे नहीं बैठाया जाएगा। लेकिन आप खुद सोच लीजिए कि अमित शाह जी जब ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि 2029 में भी नरेंद्र मोदी जी ही आएंगे, मोदी ही आएंगे, nda की सरकार ही बनेगी, तो इससे विरोधी और विपक्षियों में एक अलग तरह का खौफ, एक अलग तरह का भय जो है वो साफ तौर पे दिख रहा है। आपको बता दूं कि अमित शाह जी ने चंडीगढ़ में दोस्तों ये बात कहा है कि इंडिया अलायंस चाहे कुछ भी कर ले, 2029 लोकसभा चुनाव में nda की ही सरकार बनेगी, नरेंद्र मोदी जी चौथी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। इंडी अलायंस एक बार फिर से खुद को विपक्ष में बैठने के लिए तैयार रखें। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट अमित शाह जी का है। अमित शाह जी ने यह भी कहा कि विपक्ष अस्थिरता पैदा करना चाहता है, उन्हें विपक्ष में रह करके काम करने का तरीका सीखना चाहिए। विपक्ष के लोग बार-बार कहते हैं कि हमारी सरकार चलने वाली नहीं है, मैं उन्हें आश्वस्त करना चाहता हूं कि nda सरकार कार्यकाल पूरा करेगी और 2029 में फिर से आएगी। अब जो ये भ्रम पैदा कर रहे हैं बाहर बैठ करके और बार-बार ये बात कह रहे हैं कि nda की सरकार गिर जाएगी, अगस्त महीने में ये टारगेट किए हुए थे कि nda की सरकार गिर जाएगी और इंडिया अलायंस आ जाएगा, काउंटर अटैक कर रही है Bjp, बैकफुट पे है दोस्तों इंडिया अलायंस congress पार्टी। ऐसे हालात में आने वाला समय पूरी इंडिया अलायंस के लिए एक बहुत बड़ा खतरा, एक बहुत बड़ी मुश्किल घड़ी पैदा हो रही है। और ये आलम, ये स्थिति खुद इंडिया अलायंस ने पैदा की है। आपको बता दूं, जरा मैं एक डेटा आपको दिखाता हूं दोस्तों, ये क्लियर हो जाएगा।
ये डेटा जरा देखिए, पिछले तीन लोकसभा चुनाव में कांग्रेस एक सौ पंचानवे सीट जीती है। टोटल मतलब तीनों लोकसभा चुनाव की टोटल सीट अगर मैं देखूं तो मात्र एक सौ पंचानवे सीट कांग्रेस पार्टी को मिली है। बहुमत तो दूर की छोड़ दीजिए, तीनों लोकसभा सीट को जोड़ करके भी कांग्रेस पार्टी नहीं ला पाई बहुमत, और वो कह रही है कि हम सरकार बनाएंगे। 2014 के लोकसभा चुनाव में भाजपा 282 सीट लाई तो वही कांग्रेस मात्र 44। 2019 में 303 भाजपा ने लाए और कांग्रेस ने बावन। 2024 में 240 सीट भाजपा ने लाए और निन्यानवे कांग्रेस। दो बार दो सौ, दो हजार चौदह और 2019 की बात करूं तो दो बार भाजपा ने पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई। इस बार nda की सरकार बनी 2024 में। लेकिन आप अपना तो देखिए कि क्या हालात है, क्या स्थिति है आपके साथ। कांग्रेस पार्टी का जरा डेटा देखिए, कौन से मुंह से ये संसद में खड़े होकर के बड़ी बड़ी डींगे हाँकते हैं और बड़ी बड़ी बातें कहते हैं। ये 44, बावन और निन्यानवे सीट ला करके ये तीसमार खान बन रहे हैं, तीन डिजिट भी नहीं ला पा रहे हैं। वो गलती से झूठ का एजेंडा फैला करके, तिकड़मबाजी करके कांग्रेस पार्टी इस बार निन्यानवे सीट कैसे ले आई? खटाखट वाला मुद्दा उठा करके, झूठ बोल करके, लोगों को मिसलीड करके, लोगों को भड़का करके कांग्रेस पार्टी ने इस बार निन्यानवे सीट लाया, लेकिन 44 और बावन कितने शर्म की बात है कांग्रेस पार्टी के लिए। कांग्रेस पार्टी के तमाम नेता तो यही कह रहे हैं कि rahulgandhi जब तक रहेंगे कांग्रेस पार्टी में हमारी हालात ऐसी ही रहेगी, 44 और बावन वाली स्थिति रहेगी। गलती से इस बार झूठ बोल करके, फर्जीवाड़ा करके इस बार ले आया हूं निन्यानवे, लेकिन अगली बार तो लग रहा है कि बावन और चौवालीस से भी कमाएंगे, तीस बत्तीस आएंगे। ये आलम है, ये स्थिति है। अभी चर्चा ये है। आपको बता दें दोस्तों कि चंडीगढ़ में वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट न्याय सेतु के उद्घाटन और स्मार्ट सिटी मिशन का उद्घाटन करते हुए गृह मंत्री ने कहा कि विपक्ष को लगता है कि थोड़ी सफलता से वे चुनाव जीत गए। उन्हें नहीं पता कि तीन चुनावों में कांग्रेस को जितनी सीट मिली है, भाजपा को इस चुनाव में सबसे ज्यादा सीटें मिली है।
अब आप खुद सोच लीजिए कि तीनों चुनाव में congress पार्टी को एक सौ पंचानवे सीट मिला और सिर्फ 2024 की चुनाव के लोकसभा चुनाव में 240 सीट मिला, यानी तीनों में आपकी जितनी सीट आई है उसका एक चुनाव में Bjp को सीट आई है। कौन से मुंह से आप कहते हैं कि हम अपनी सरकार बनाएंगे? शर्म आनी चाहिए। आगे देखिए, अमित शाह जी आगे यह भी कहते हैं कि मोदी जी का प्रधानमंत्री बनने के बाद से स्मार्ट सिटी पर फोकस रहा है और चंडीगढ़ इस सूची में पहले स्थान पर है। अब तक एक लाख करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। देश के चौहत्तर फीसदी घरों में स्वच्छ जल पहुंचाने का मिशन पूरा हो चुका है। पानी से होने वाली बीमारियां में काफी कमी आई है। मोदी जी के तीसरे कार्यकाल के खत्म होने से पहले देश के हर घर में स्वच्छ जल पहुंचाने का काम पूरा हो जाएगा। न्याय सेतु परियोजना के महत्व पर अमित शाह जी ने यह भी कहा कि इस क्षेत्र के लोगों के लिए चौबीस सात फिल्टर, मतलब चौबीसों घंटे फिल्टर साफ पानी की आपूर्ति की जाएगी। यह परियोजना करीब 125 एकड़ में फैली हुई है। ये एक बहुत बड़ी जीत। देखिए, नरेंद्र मोदी जी के सबसे प्रिय करीबी अमित शाह जी ने क्या कहा कि विपक्ष बार-बार कहता है हमारी सरकार nda की सरकार चलने वाली नहीं है, लेकिन इन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि हमारी सरकार भी चलेगी और हम अपना पूरा कार्यकाल भी पूरा करेंगे और 2029 में भी हम सरकार लेकर के आएंगे और उसमें मोदी जी ही प्रधानमंत्री बनेंगे। यहां पर देखिए, ममता बनर्जी ने 9 जून को दोस्तों क्या कहा था कि nda और इंडी अलायंस में काफी अंतर है। जो लोग nda में हैं उनको मा-, उनकी मांगे बहुत ज्यादा है, लेकिन हम इंडी अलायंस वालों को कुछ नहीं चाहिए, हम सिर्फ लोगों का भला चाहते हैं, देश का भला चाहते हैं। आगे rahulgandhi 12 जून को कहते हैं कि सच्चाई यह है कि आज हमारे पास केंद्र में एक अपंग सरकार है। इसे इंडी अलायंस ने बुरी तरह से हराया है कि यह सीधे नहीं चल सकती। यह निश्चित रूप से ऐसी सरकार नहीं है जो देश का नेतृत्व में सक्षम हो। तो rahulgandhi ने जो भी दावा किया वो सब दावा जो है वो पूरी तरीके से फेल हो गए। ये दावा पूरी तरीके से आपको बता दें फेल इसलिए भी हुआ क्योंकि rahulgandhi चोरी करके, झूठ बोल करके और लोगों को भड़का करके, भरमा करके 99 सीट जीत गए। लेकिन इनको भी पता है कि आने वाले समय में हमारी ग्राफ और ज्यादा कम होगी। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपनी विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा। और हर रोज शाम 6 बजे आप लोगों से यूं ही लाइव मैं जुड़ता हूं और हर एक विषय पे, मुद्दों पे, तरह-तरह के, आ, न्यूज़ पे आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू और ओपिनियन देता हूं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।